जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 24 जून और 25 जून 2021 के सिंह राशिफल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति कैसी होगी, कौन से योग बनेंगे, क्या शुभ दिन होगा और उन सभी का प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, जानेंगे आपके जीवन से जुड़े हर क्षेत्र के बारे में इन दोनों दिनों में कि आपकी शिक्षा, आपका प्रेम संबंध, आपका करियर, आपकी नौकरी, आपका व्यापार, हर चीज़ के बारे में बात करेंगे। बस आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा ही निवेदन है, चैनल पर यदि आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो चलिए इन दो दिनों के तिथि नक्षत्रों की बात कर लेते हैं। 24 जून का जो दिन है ये गुरुवार का दिन है, शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि है। ये ज्येष्ठ मास की पूर्णिमा है जिसका बहुत महत्व होता है और इस दिन बहुत अच्छे योग भी बन रहे हैं। ज्येष्ठ नक्षत्र रहेगा, एक तो शुभ नाम का योग बन रहा है, दूसरा अमृत सिद्धि योग इस दिन बनेगा, रवि योग इस दिन बनेगा और चंद्रमा की स्थिति सुबह 9 बजे तक तो वृश्चिक राशि में है, लेकिन उसके बाद चंद्रमा धनु राशि में आ जाएंगे। गजकेसरी योग भी निर्मित हो जाएगा। सूर्य मिथुन राशि में बैठे हुए हैं, शनि और गुरु दोनों वक्रस्थ स्थिति में बैठे हुए हैं और इस दिन का अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह बजकर छप्पन मिनट से दोपहर बारह बजकर बावन मिनट तक। अब 25 जून का दिन शुक्रवार का दिन है, कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि है और मूल नक्षत्र रहेगा, ब्रह्म नाम का योग बनेगा। चंद्रमा धनु राशि में है, सूर्य मिथुन राशि में है, आर्द्रा नक्षत्र में। इस दिन का अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह बजकर छप्पन मिनट से दोपहर बारह बजकर बावन मिनट तक। तो ये ग्रह नक्षत्रों की स्थिति है। अब ये दो दिन आपके लिए इन ग्रहों की स्थितियों के अनुसार कैसे बीतेंगे, चलिए जान लेते हैं विस्तार से। पहले 24 जून की बात करेंगे। एक तो 24 जून का जो दिन है ज्येष्ठ मास की पूर्णिमा तिथि है। अब ज्येष्ठ मास की जो पूर्णिमा तिथि होती है ये बड़ी महत्वपूर्ण मानी जाती है। अमावस हो या पूर्णिमा तिथि हो तो हमारे इसमें, हमारे हिंदू धर्म में इसका बड़ा विशेष महत्व होता है। भगवान विष्णु की पूजा अर्चना की जाती है। चंद्रमा अपनी 16 कलाओं से परिपूर्ण होता है, इसलिए इस दिन पूजा पाठ करना, उपवास करना, उपाय करना बहुत ही उत्तम माना जाता है। और इस दिन तो शुभ योग भी बन रहे हैं ग्रहों के और इस योग भी बहुत अच्छे हैं। तो भगवान विष्णु की पूजा भी अर्चना, पूजा अर्चना भी इस दिन करें और चंद्रदेव को अर्घ्य भी आप, अर्घ्य भी आप दें। शाम को जब चंद्रमा आए तब आप दे सकते हैं। अब 24 जून का दिन जान लेते हैं पहले सिंह राशि के लोगों के लिए कैसा रहेगा। तो ग्रहों की स्थिति बहुत अच्छी बनी हुई है और इस दिन ऐसी स्थिति होगी आपके लिए कि आपके पास बड़ी एनर्जी होगी काम को करने की, हर काम को करने की। जो काम का बोझ आपको परेशान किए हुए था, कुछ मन में किसी बात को लेकर टेंशन थी और जो आपकी खीज की वजह बना हुआ था, उन सभी चीज़ों को आप दूर कर सकते हैं, उन सभी चीज़ों से आप आगे निकल सकते हैं।
आप अपनी मेहनत से, आप अपने अनुकूल पैसा बना सकते हैं। आज आपके लिए पैसा बनाने का दिन कहा जा सकता है, बशर्ते आप अपनी जमा पूंजी पारंपरिक तौर पर निवेश करें। अब निवेश की जो स्थितियां हैं वो आपको मैनेज करनी होंगी, देखनी होंगी, लेकिन पैसा बनाने का दिन ये आपके लिए रह सकता है। आपके नज़दीकी लोग आपके जीवन में छोटी मोटी परेशानियां खड़ी कर सकते हैं, तो उनसे थोड़ी सावधानी रखें। यात्रा का योग है और ये यात्रा बड़ी अच्छी रहेगी आपकी। अगर आप अपने जीवन साथी के साथ बाहर जा रहे हैं तो बड़ी रोमानी यात्रा आपके लिए कही जा सकती है। आप नौकरी करते हैं तो इस समय आपको कोई ऐसा काम, ऐसी जिम्मेदारी दी जा सकती है जिसे आप हमेशा से करना चाहते थे। जो कुछ लोगों का खाली समय होगा वो मोबाइल देखने, टीवी देखने में बर्बाद हो सकता है। इससे अच्छा है कि आप इसको अच्छे से स्पेंड कर सकें टाइम को, ऐसी जगह लगाएं कुछ अच्छी चीज़ सीखने की तरफ, या आप कुछ ऐसी जगह इस समय को लगाएं जिस इस समय का महत्व आपको जानना होगा कि आप क्या कर सकते हैं, इस समय का सदुपयोग कैसे कर सकते हैं। मन में कई आइडियाज़ आएंगे, कई विचार आएंगे, लेकिन आइडियाज़ को अमल में लाने का समय है, सिर्फ सोचते रहने का समय नहीं है। तो उन चीज़ों पर जल्दी ही काम करना शुरू करें। दिन खत्म होते होते आपको ऐसा लगेगा कि आपके जो काम हैं कई वो पेंडिंग हो गए हैं, कई काम आपके पूरे नहीं हो पाए हैं, तो वो थोड़ा सा आपको तनाव दे सकते हैं। लेकिन आप टेंशन ना लें, उस काम को आप अगले दिन में कंप्लीट कर सकते हैं। जो हुआ है उससे संतुष्टि आपको रखनी होगी। कोई भी काम करें तो उसके पहले आप सुबह से ही रूपरेखा बनाकर चलें कि किस समय तक आपको क्या कंप्लीट करना है, क्या आपके परिवार के साथ बिताने के लिए समय है, तो स्थितियाँ काफ़ी अच्छे से आपके लिए निर्मित हो जाएंगी। बाकी शाम का समय बच्चों के साथ बिताएंगे तो राहत महसूस करेंगे। प्रॉपर्टी से जुड़े काम अगर आप करते हैं तो उनके लिए कोई अच्छी डील मिल सकती है और कोई अच्छी डील फाइनलाइज हो सकती है आपकी। सेहत पर ध्यान देने की ज़रूर ज़रूरत होगी। बाहर का खाने पीने से परहेज़ करें, वरना पेट संबंधी परेशानियां हो सकती हैं। लव लाइफ भी थोड़ा ठीक नहीं होगी। हाँ, प्रेमी से किसी बात को लेकर कहा सुनी हो सकती है और अतिरिक्त प्रेम संबंध बनने के भी योग हैं। तो अपने साथी के प्रति वफादारी आपको रखनी है और साथी के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना है, वरना ये आपके जीवन में परेशानियां खड़ी कर सकते हैं। अब 25 जून का दिन देखते हैं, 25 जून का दिन कैसा रहेगा आपके लिए। तो ये दिन आपके पारिवारिक रिश्तों को मजबूत करने का है। परिवार में जो भी आपके सदस्य हैं उनके बीच में अच्छी बॉन्डिंग होगी। थोड़ी सी मेहनत आपको अपने उद्देश्यों में कामयाब कर सकती है, तो अपनी थोड़ी सी मेहनत को बढ़ाएं और जैसा कहा कि योजना बनाकर, रूपरेखा बनाकर काम करेंगे तो सभी काम समय से पूरे हो जाएंगे। नव दंपत्ति हैं इस राशि के जो, उनके जीवन में खुशियां बढ़ेंगी।
उनको कहीं बाहर घूमने का मौका मिलेगा। आप कहीं प्लानिंग कर सकते हैं बाहर जाने की। व्यावसायिक तौर पर भी ये जो दिन है ये काफ़ी अच्छा रहेगा। कार्यों के लिहाज से बेहतर दिन रहेगा। आप हर काम या काम को धैर्य और समझदारी से पूरा करने की कोशिश करेंगे और जो आपकी कोशिशें होंगी वो भी सफल रहेंगी। ऑफिस का बढ़िया माहौल होगा जो आपको खुश कर देगा। देखिए, जीवन में आगे बढ़ने के लिए नए रास्ते आपके लिए खुल सकते हैं। जो चीज़ें हैं उनकी तरफ ध्यान देना शुरू करें, बातों को अच्छी तरह से समझें, पकड़ बनाएं अपनी, तो निश्चित रूप से नए रास्ते भी खुलेंगे और वो रास्ते भी आपको अच्छे लगेंगे। जीवन साथी की कार्यस्थल पर तरक्की हो सकती है। कोई ऐसा काम सौंपा जा सकता है जिसकी उनको काफ़ी खुशी हो। खर्चे का योग भी है, लेकिन ज़्यादा खर्चा करने से बचें, क्योंकि ये खर्चा आपके दोस्तों के ऊपर, आपकी मित्र मंडली के ऊपर हो सकता है। जेब काफ़ी ढीली हो सकती है, खाली जेब लेकर घर लौट सकते हैं, तो थोड़ा सा ध्यान ज़रूर रखना है। परिवार के सदस्य भी कुछ चीज़ों की डिमांड आपके सामने रख सकते हैं जिसको देखकर आपको तनाव हो जाए, तो पहले से ही सारी चीज़ों को आपको मैनेज करके चलना होगा। बाकी प्रेम संबंध के मामले में तो ये दिन बहुत ही खूबसूरत मोड़ ले सकता है। प्रेम संबंध तो इस दिन काफ़ी अच्छे रहेंगे। स्टूडेंट्स की बात करें तो स्टूडेंट्स के लिए ये समय ठीक ठाक है, ऐसी कोई परेशानी नहीं दिख रही है। आपका मन भी पढ़ाई में लगेगा, आप पढ़ाई के प्रति थोड़ी जिम्मेदारी भी दिखाएंगे। बच्चों के लिए भी ये जो दिन है ये काफ़ी अनुकूलता भरा रहने वाला है। अब थोड़ा स्वास्थ्य का ही ध्यान रखना है और परिवार में किसी बात को लेकर छोटी मोटी परेशानी हो सकती है। बाकी धन संपत्ति के मामले में 80% भाग्य आपका साथ देगा। प्रेम संबंध बहुत अच्छा रहेगा। व्यवसायियों के लिए भी ये समय अच्छा है। वैवाहिक जीवन के लिए तो बहुत ही अनुकूल बना हुआ है। तो लगभग 85% हर कामों में आपका भाग्य आपका साथ देगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।